क्या कहा था pappu yadav ने? Purnia से निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर चुनाव जरूर लड़ रहा हूं, लेकिन Congress का साथ प्राप्त है। हर किसी की एक ही आवाज, Purnia और पप्पू। निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर भी Purnia से चुनाव लड़ रहा हूं, लेकिन इंडिया गठबंधन को मजबूत बनाऊंगा। नामांकन भरने के बाद यही सब बातें कही गई थी pappu yadav की तरफ से, लेकिन अब उनका दाम ही उनके ऊपर उल्टा पड़ गया है, क्योंकि Congress की तरफ से यह साफ-साफ कह दिया गया है कि नामांकन वापस ले लो, हमें यह मंजूर नहीं है। Congress के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश जी की तरफ से यह बात कही गई है पप्पू जी को कि नामांकन निर्दलीय के तौर पर जो आपने भरा था यह गुस्ताखी की है आपने, नामांकन वापस ले लीजिए। किसी भी रूप में इंडिया गठबंधन या फिर Congress इस तेवर को बर्दाश्त नहीं करेगी। बाकायदा उदाहरण दिया गया है, यह बताया गया है Congress की तरफ से कि कैसे बहुत से उम्मीदवार थे जिन्हें नहीं मिल पाया चुनाव चिन्ह, जिन्हें प्रत्याशी नहीं बनाया गया, उन्होंने तो यह काम नहीं किया। निखिल कुमार को औरंगाबाद से टिकट नहीं दिया पार्टी ने, लेकिन वो नहीं लड़े निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर। तो pappu yadav को भी ये नहीं करना चाहिए, ये Congress की तरफ से कहा गया है। मतलब नामांकन के ठीक बाद जो pappu yadav की तरफ से बातें कही गई थी, क्या वो सब झूठी थी? क्या वो कोरी कल्पना थी? क्या pappu yadav अपनी तरफ से स्टोरी बना बना के जनता के सामने पेश कर रहे थे ताकि उन्हें मिल पाए लोगों का समर्थन? pappu yadav ने नामांकन के बाद एक जनसभा भी की थी और इस जनसभा को करते हुए उनकी तरफ से इमोशनल कार्ड खेला गया था। फिल्मी डायलॉग जैसे होता है ना, क्या कमी रह गई थी मुझमें, यही कहा था उन्होंने। lalu yadav का नाम लिया, tejashwi yadav का नाम लिया और ये पूछा उस जनसभा में कि मुझमें क्या कमी रह गई थी जो Purnia से मुझे सीट नहीं दी गई, उम्मीदवार नहीं बनाया गया। कभी मुझे कह दिया गया कि तुम फलानी सीट पर चले जाओ, मधेपुरा चले जाओ, लेकिन Purnia को छोड़ दो, क्यों? सबकी एक ही आवाज, पप्पू और Purnia, यही बातें वो कहते हुए दिखाई दिए थे। लेकिन अब उनका दाम उल्टा पड़ चुका है और उन्हें ही भारी पड़ चुका है। अब Congress ने जब ये बता दिया कि तुम्हारे ये तेवर हमें बर्दाश्त नहीं है, तो अगला कदम pappu yadav का क्या रहने वाला है, इसके ऊपर तो सबकी नजर रहेगी ही, क्योंकि Congress ये कह रही है कि नामांकन वापस लेने की जो तारीख है उसके पहले पहले ले लो नामांकन वापस। पर अगर pappu yadav नहीं वापस लेते हैं नामांकन, नाम वापस नहीं लेते हैं, लड़ते हैं निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर चुनाव, तो फिर क्या होगा? यहां का जो गणित है, जो सीटों का गणित है, वो ऐसा है कि जेडीयू ने अभी फिलहाल यहां से अपना उम्मीदवार उतारा है। अगर बीजेपी जेडीयू की हम बात करें, मतलब एनडीए की बात करें, उनकी तरफ से जो उम्मीदवार उतारा गया है वो मौजूदा सांसद हैं। अब पिछले लोकसभा चुनाव का अगर मैं आपको यहां उदाहरण दूं तो लोकसभा चुनाव के दौरान संतोष कुशवाहा को छह लाख बत्तीस हजार से ज्यादा वोट मिले थे। दूसरे नंबर पर यही Congress का उम्मीदवार था, Congress के उदय सिंह यहां पर थे और उन्हें तीन लाख उनहत्तर हजार से ज्यादा वोट मिले थे। तीसरे नंबर पर निर्दलीय उम्मीदवार था। तो पहले और दूसरे नंबर का जो कैंडिडेट था, मतलब जेडीयू और Congress का, उनके बीच में तकरीबन तीन लाख वोटों का अंतर था। तो वैसे ही बीजेपी जेडीयू की स्थिति मजबूत है, मतलब एनडीए की स्थिति मजबूत है, तो मजबूत स्थिति में भी दूसरे नंबर पर जो Congress आई थी, अब उसी के वोट बैंक को काटने के लिए pappu yadav निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं। तो वो कहावत सुनिए ना आपने, दो बिल्लियों की लड़ाई में फायदा हमेशा बंदर का होता है, और वही फिलहाल इस लड़ाई में दिखाई दे रहा है। क्या वही वाली कहावत, दो बिल्लियों की लड़ाई बंदर का फायदा, यहां देखने को मिलेगी? pappu yadav निर्दलीय चुनाव लड़ रहे हैं तो क्या जनता का उन्हें साथ मिल पाएगा, या अपनी सिर फुटव्वल में कहीं इंडिया गठबंधन Purnia की सीट से हाथ तो नहीं धो बैठेगा? राय आपकी क्या है, कमेंट सेक्शन में बताइए।